राम मोय होई पोरी से अजुद्धा अरू जुन दिखे साय तते देखा गोई से बंदोना ध्यत्मी कोतार एता पोरी वेख अरू ए मुहुताथ पुनोई पने अमी जाबोलोई विसारी सु के गड़ा की मन विखेक व्यक्टी रूसरोले आप तो कहां से हैं? अब बताईए तो आपको अभी कैसा लग रहा है कि 22 जनवरी को जो राम लला का प्रान प्रतिष्ठा होने जा रहा है तो आपको मन में कैसा लग रहा है कैसा नुभाव? जैसे दीवाली फिर से नहीं दीवाली आ रही है इसको जैसे नहीं दीवाली आ रही है? अब बताईए तो आपको कैसा लग रहा है और राम भजन या फिर कुछ भी आप अगर सुनाना चाहेंगे तो? हमको बहुत खुसी होती है कि राम भगवान का प्रतिष्ठा फिर दोबारा होने वाला है तो इसलिए हम जब को बहुत खुसी है भजन ऐसा कुछ सुना पकते हैं? मेरे कुटिया के भाग आज जाग जाएंगे राम आएंगे वो राम आएंगे आएंगे राम आएंगे वो राम आएंगे तो वंगे ना सजाओंगा वो दीप जाला के दीवाली मैं मनाओंगा जो कले आहिसे ने आरू कुणू बाहते आपका? आमी वीश्व हनातन हंगटन और वाल्ड ओर्गनाईजिशन और आमी वाल्ड प्रेसिडेंट आमी राधाकुंदत्ताकु बिंदावनत् बिंदावनत्मार राधाकुंदत्मार मने आस्रम तु मुल घाटिटू आपनी 22 जानुरी प्राण प्रोटिस्ठाव पले ख्या हिसे? 22 जानुरी उद्दिशत आहिछू आरू अमार भगवान रामसंद्र जेटू माने प्रिभियास हिस्ट्री आमार हिंदुस्तन और कुटी-कुटी मानुए ना जने अमार प्रिभियास नाम असिले प्राण गुपाल दाशकुप्तो प्रिभियास नाम हुईचे दिनो कृष्ण दाश बाबाजी महराज अपनी आगोते हो है इसे कि पूर्बते हो हाँ आरू ए बार अहार निचे कोई तफात आता आसे क्यों ए बार अमार प्रान पर प्रोटिस्था चोपले आमी लोक्नते उलाईशू टेनर परा लोतनों दे उलाईशू लोटन परा जेतिया मने मने बास्वत उठीसु महिना इना मने मर धुनिया लागशे अरू मने मह भावी पुर्णा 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 मने मर रिधाट्टू यानुका हुईशे जे हनातन और जागरन पुर्णा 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 तो आप तो आपसे तो आची तरह से अम लोग जानना चाहिए कि जब भी चो पूरा माहौल है वो अलग ही बन चुका है चारो तरफ एक अध्यात्मिक एक अध्यात्मिक आनंदित प्रफुलित सबसे खास बात विरासत को संजोते हुए विकास को बढ़ाते हुए यह जो एक पैलर उन्होंने लौजी नोंने तयार की है विरासत को संजोते हुए और विकास के साथ जो इन्होंने इन्होंने पूरे आयोध्या जो उपेचित आयोध् तो पिछले जितने सालों में यहां इस तरीके का तो परिवर्तन निची तोड़ पर था नहीं तो अब एक अलग ही जो environment है अलग ही एक environment है तो वो जरा हमको बताईए कि locals की तरफ से या फिर locals के development के लिए भी तो बहुत सारी मौके आएंगे आ गए है मैम जिस रोड़ पर आप इस समय खड़ी है न इस रोड़ पर आप शाम को छे बजे के बाद आनी सकते थे यह मैम जसरभी की बात है जब रिजल्ट नहीं आया तो तब से पहले की बात है रिजल्ट आने के बाद जो continuously जो इसको मिला है यहां पर सुरच्छा मिली है हर तरह से जो इसको नजरी से देखा गया है यह अब आप इमेजन नहीं कर सकती हो और आगे कहां तक यह जाएगा यहां आओगे घुमने के लिए हमारे इल्ट घर्वास है और जब आप आओगे तो जो मैंने पैसा आपके आपके दे कर किया हैं तो जो मैंने अपना कर ऑँभ बेसी बाद अर्थवरस्त में जो और एक्स्ट्रा सयोग करेंगे तो अर्थवरस्त हमारी और मजबूत होगी और जाकी CIA की रिपोर्ट भी है कि इतना development की वज़े से इतना जो यहां पे expenditure हो रहा है उसकी वज़े से जो business ने ग्रोथ कर ली है मेरा भी business है bakery का मैं तो देखते हैं मैं कैसे समय निकाल कर क्या हूं family के साथ वो मैं जानता हूं जो हम पहले बस लोकल में थे अब हम इंटरनेशनली नेशनली नेशनली पकाया कर पो चुका है आपको मेरे चेहरे से बता चलो का मैं कितना अनन्दित हूं आज मैं परिवार को लेकर का आप भी यहां पर हैं मैं भी यहां पर हूं और जो सुरच्छा मिली नेb самое पूरा विश्मूरीद हो गया है कि हां हमारे राम आ गए हैं आएंगे नहीं आज चुके हैं हर तरह से यहां के लोकल है तो हमारे असाम के दर्शकों को थोड़ा बताईए कि यह जो हम इस भव्येक एंट्री जो गेट है इससे और कितना किलोमेटर हमको जाना है राम के मंदि कितना यहां से और क्या कुछ मिलेगा और क्या क्या देखने को मिलेगा अगर कोई यहां आना चाहे तो आप थोड़ा अगर मैं आसाम के निवासियों से निवेधन करता हूँ यह आपका सूरे इस्तम चौरा है यहां से होते हुए अगर आप वाकिंग डिस्टेंस करके आप चलते हैं तब आपको एसास नहीं बता चलता एक यह आपको पूरे आयोद्यावासी सरकार आपका स्वागत करने के लिए इसी तरह के कई का सारे डिवल्मेंट के साथ तयार बैटी आपको सूरिच इस्तम है और भी कई राम इस्तम है धर्मपत यह सारे कई सारे हैं यह आयोद्या में छोटे बड़े मिला करके करीब 6,000 मंदिर हैं जहां पर आप जिनका कायक कल बदलता जा रहा है यहां की प्रापर्टीस के जो रेट बढ़े हैं और अब्यस्सी बात है क्यों न पढ़े हैं और लोग कहते हैं कि राम को राजनीती का शिकार बनाया जा रहा है विपच कहते हैं मैं पॉलिटिक्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं जन्रल बात कर रहा हूं राम को राजनीती की जा रही है क्यों क्या विपच ने इतने सालों तक राम को कल्पने के करके कुछ लोगों का वोट पाने के लिए उनकी राजनीती नहीं की मैं तो कहते हूं यह मो जिन पर आई थी उन्हों ने एक दलित परिवार के घर में अचानक जाकर के उन्हों ने वहाँ पर भोजन किया और वो च्छन भी याद करके हम लोग सोचते हैं कि दलित के घर जब गए तो इसका मतलब राम राज की शुरुआत हो चुकी है वही एक समय था जब कहा जाता है कि समाज के आखरी व्यक्ति तक भी अगर राम जी पहुचे अगर उनका न्याय पहुचा तो इसका मतलब यही है हमारा राम राज जी बा श्री रामर भजन बा श्री रामर गीतेरे मुखरी तो खोई ठोका ता परिवेक और ए आए अजुद्धा ए आए राम जन्मभुमी अजुद्धा जी अजुद्धा होईटू ए परिवेक्तूर बाबे देख पाखीर कुटी-कुटी जनता है होईटू किमान बसर अपे